डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम कंप्लीट करेंगे chapter checkup tenth class eighth Oxford maths में से। बच्चों, इसमें हमें compound interest, simple interest, amount, इन सभी चीज़ों के बारे में स्टडी करना है, जैसा कि हमने चैप्टर में किया था। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में है बच्चों, find the simple interest and the amount. हमें दो काम करने हैं, एक तो सिंपल इंटरेस्ट और एक अमाउंट कैलकुलेट करना है। तो सिंपल इंटरेस्ट के लिए बच्चों फॉर्मूला जो होता है वो हमें ध्यान होना चाहिए। सिंपल इंटरेस्ट में फॉर्मूला क्या होता है, पी आर टी, ठीक है, डिवाइड बाय हंड्रेड। ये फॉर्मूला आपने ध्यान रखना है। प्रिंसिपल, रेट, टाइम, ठीक है। प्रिंसिपल जिस पैसे का लेन देन हुआ है, ठीक है, वो प्रिंसिपल होता है जो यहाँ पे गिवन है हमें। रेट का मतलब होता है किस हिसाब से पैसा दिया गया है। अब फोर परसेंट का मतलब क्या है कि हंड्रेड रुपीज पे चार रुपए ब्याज देना पड़ेगा, इसको बोलते हैं रेट, ठीक है। ऐसे ही टाइम कितने समय के लिए उस पैसे को दिया गया, और अमाउंट होता है बच्चों टोटल पैसे जो हमें वापस मिलेंगे ब्याज समेत, ठीक है। अब जैसे जो प्रिंसिपल है वो तो हमने पैसे दिए और उस पर सिंपल इंटरेस्ट लग जाएगा, ये दोनों मिला के जो स्टेटमेंट बनती है उसको हम बोलते हैं अमाउंट। तो ये दो चीजें निकालनी है, पहले हम निकालेंगे सिंपल इंटरेस्ट, फिर निकल जाएगा अमाउंट। अब देखो प्रिंसिपल हमें गिवन है, तो ए पार्ट से स्टार्ट करते हैं बच्चों हम, ए पार्ट से फर्स्ट का ए। अब इसमें ए में है 560 प्रिंसिपल, तो सिंपल इंटरेस्ट हम कैसे निकालेंगे, 560 मल्टीप्लाई रेट कितनी है 4%। अब यहाँ जो बच्चों टाइम की बात आती है, टाइम की, अब रेट जो है वो percent, sorry percent per annum, annum का मतलब होता है एक साल के लिए, ठीक है। और टाइम जो है वो डेज में है, तो डेज को ईयर में कन्वर्ट करने के लिए आपको ध्यान रखना है वन ईयर में डेज होते हैं 365, तो डेज में अगर कन्वर्ट, डेज को ईयर में कन्वर्ट करना है तो 365 से डिवाइड करना पड़ेगा आपको। अब यहाँ पे 73 डेज है फर्स्ट में, है ना, तो 73 डिवाइड बाय 365 ये आपका आ जाएगा ईयरली टाइम, ठीक है। अब इसका यूज आपने यहाँ पर करना है। वैसे तो हमें करना था 73 डेज, लेकिन रेट जो है वो पर एनम में होती है, तो आपने वन ईयर में कन्वर्ट करना है बच्चों पहले इसको। अगर आप चाहें तो यहीं पे भी इसको कैंसिल कर सकते हो, नहीं करना है तो आप अगली स्टेप में भी यहाँ पर भी कैंसिल कर सकते हो नेक्स्ट स्टेप में, ठीक है। तो हम यहाँ लिखते हैं 73 और जो डिवाइड वाली स्टेटमेंट है वो नीचे चली जाएगी 365, और 100 जो फॉर्मूले वाला है वो 100 भी नीचे आएगा, ठीक है। अब 73 की टेबल में 365 आता है बच्चों 5 पे, क्योंकि फाइव थ्री जो फिफ्टीन, फाइव सेवन जो थर्टी फाइव और वन थर्टी सिक्स, तो 73 की टेबल में ये 5 पे कैंसिल हो जाएगा। जीरो से बच्चों जीरो यहाँ पे कैंसिल हो जाएगी, हो जाएगी ना। अब 5 की टेबल में कैंसिल नहीं होगा आगे। तो एक काम बच्चों यहाँ और हो सकता है कि ज़ीरो से ज़ीरो कैंसिल करने की बजाय हम फाइव पे इसको कैंसिल कर दें। तो फाइव वन जा फाइव फाइव वन जा फाइव फाइव टू जा टेन। अब क्या करेंगे, सीधा दो के बाद पॉइंट लगा देंगे, है ना। इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं फोर से, फोर टू जा एट, फोर वन जा फोर, फोर वन जा फोर। अब नीचे जो हंड्रेड है, हंड्रेड है तो टू के बाद पॉइंट लगेगा वन टू, यहाँ पर आपका पॉइंट आ जाएगा। तो ब्याज जो है बच्चों वो कितना है आपका, four point four eight rupees जो है आपका इंटरेस्ट लग गया, ठीक है। अब अमाउंट कितना हो जाएगा, अमाउंट मैंने आपको बताया था बच्चों क्या होता है, पी प्लस एस आई. तो प्रिंसिपल है हमारा फाइव सिक्सटी प्लस करेंगे फोर पॉइंट फोर एट। अब इसको प्लस करना आना चाहिए बच्चों। आपने क्या करना है, पहले जो प्रिंसिपल है उसको लिखना है अगर पॉइंट वाली स्टेटमेंट है, और फिर इसमें पॉइंट जो है अगर पॉइंट नहीं है स्टेटमेंट में वो तो लास्ट में होता है, तो पॉइंट के नीचे पॉइंट रखना है फोर पॉइंट फोर एट, क्योंकि प्लस करने में बहुत से स्टूडेंट मिस्टेक करते हैं, मैंने कई बार देखा है। तो ये आ जाएगा एट फोर, यहाँ पे आ जाएगा फोर सिक्स फाइव, तो ये बच्चों आपका आ गया अमाउंट, ठीक है। नेक्स्ट करते हैं बी, प्रिंसिपल है यहाँ पर, तो पहले हम निकालते हैं एस आई. प्रिंसिपल है twenty seven hundred multiply nine multiply one forty six, ठीक है, डिवाइड बाय वन फोर्टी सिक्स करेंगे नहीं, क्योंकि डेज में है तो थ्री सिक्सटी फाइव इसके नीचे ये आएगा। ये क्लियर रखना है बच्चों, अगर यहाँ पे डायरेक्ट ईयर्स में दे रखा है फिर हमें ये करने की जरूरत नहीं होती है, ठीक है। अब यहाँ पर डेज में है इसलिए हम 365 से इसको डिवाइड कर रहे हैं, और नीचे फॉर्मूले वाला 100 भी आएगा, ठीक है। अब कैंसिल करते हैं इसको। देखो अभी अभी हमने 73 पे 365 को किया था ना, तो 73 पे ये तो आता है 5 पे और ये आ जाएगा 2 पे। अगर बच्चों ऐसे कैंसिल नहीं करना आता आपको तो आप अपने अकॉर्डिंग 5 की टेबल पे भी इसको कैंसिल आउट कर सकते हैं, ठीक है। कोई बाउंडेशन नहीं है, आपने इसी तरह से कैंसिल करना है जैसे मैंने आपको करके दिखाया है, ठीक है। अब यहाँ पर 5 की टेबल में इसको भी हम कैंसिल कर सकते हैं। जीरो से मैं कैंसिल जीरो क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि फिर 5 से डिवाइड करना पड़ेगा, है ना। तो यहीं पे हम इसको सॉल्व कर लेते हैं। तो ये आएगा बच्चों फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, यहाँ से बचेगा टू, ट्वेंटी फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी और जीरो एज इट इज. फिर यहाँ आप जीरो से जीरो कैंसिल कर लीजिए, आगे करने का फ़ायदा नहीं है। अब हम सीधा करेंगे मल्टीप्लाई फिफ्टी फोर को नाइन से, नाइन को टू से, तो ये आ जाएगा नाइन सेवेंटी टू। अब एक के बाद यहाँ पर पॉइंट लग जाएगा क्योंकि नीचे टेन, तो ये तो आ गया इंटरेस्ट। अब अमाउंट कितना बनेगा बच्चों, अमाउंट बनेगा आपका पी प्लस एस आई, ठीक है। तो प्रिंसिपल था ट्वेंटी सेवन हंड्रेड, अभी अभी मैंने बताया आपको पॉइंट लगा के जीरो लगा देनी है, नाइन्टी सेवन पॉइंट टू इसमें आपने ऐड कर देना है, तो ये आ जाएगा two seven nine seven two, ये आपका अमाउंट आ गया, ठीक है। सी पार्ट करते हैं, तो प्रिंसिपल लेते हैं टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई रेट बच्चों कितनी है ट्वेल्व, है ना ट्वेल्व, और टाइम जो है वो ईयर्स में इस बार, है ना, तो इसको हम सेम रखेंगे ईयर्स में, लेकिन पॉइंट इसका हटा देंगे, 325 डिवाइड बाय 100 आ जाएगा। और यहाँ पर एक फॉर्मूले वाला 100 जो होता है P R T divide by 100, ठीक है, ये 100 किसका, ये इसका पॉइंट हटा दिया हमने। अब टू जीरो से टू जीरो कैंसिल, टू जीरो से टू जीरो कैंसिल, तो ये आ गया आपका 12 मल्टीप्लाई 325। इसकी मल्टीप्लाई बच्चों आपने कर देनी है, तो ये आ जाएगा 3900। तो ये जो आ गया आपका ब्याज, और अमाउंट कितना बन जाएगा, P plus S I, principal कितना था 10,000, प्लस कर देंगे 3900, तो ये आ जाएगा आपका 13,900 रुपीज, ठीक है। सेकेंड में हमें निकालना है बच्चों प्रिंसिपल। अब प्रिंसिपल निकालने के लिए फॉर्मूला तो हमारे पास वही है, S I is equal to P R T divide by hundred, ठीक है। अब इसी फॉर्मूले से कैसे हम प्रिंसिपल निकाल सकते हैं, तो आपने क्या ध्यान रखना है, P is equal to S I multiply, यहां पर आप नोट करें जो भी पी के साथ एक्स्ट्रा है उसको हम शिफ्ट करेंगे राइट में। राइट में एस आई सिंपल इंटरेस्ट पहले से था उसको हमने लिखा, ठीक है, और 100 डिवाइड में है ये जाएगा मल्टीप्लाई में, और मल्टीप्लाई में कौन कौन है, आर और टी, आर और टी को हम लिख देंगे नीचे। तो ये फॉर्मूला आपका बन गया प्रिंसिपल का, ठीक है। तो ए पार्ट सॉल्व करते हैं पहले, P is equal to simple interest कितना है 392, तो पहले हम लेंगे 392 मल्टीप्लाई 100 डिवाइड बाई आर और टी है, देखो आर कितना है 3.5% है ना, तो यहाँ 3.5 है, अभी 3.5 ही लिखो, मल्टीप्लाई में टाइम भी 3.5 है तो 3.5 लिख दो, है ना। अब हम इनका पॉइंट हटाएंगे बच्चों पहले, अब इसका पॉइंट हटेगा तो ये आएगा 392 मल्टीप्लाई 100, ये तो ऊपर पहले से है, नीचे 35 और डिवाइड में 10 आएगा। अब ये पहले से डिवाइड है तो डिवाइड का डिवाइड कहाँ चला जाता है, ऊपर, ठीक है। इसी तरह से इसका पॉइंट हटाएंगे तो 35 और 100 ऊपर चला जाएगा। अब हम कैंसिल करना इसको शुरू करेंगे, 5 के टेबल पे करते हैं, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव पे इसको करते हैं फाइव टू जा टेन, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव टू जा टेन, सेवन पे इसको करके देखते हैं, सेवन वन जा सेवन, सेवन फाइव जा थर्टी, सेवन सिक्स जा थर्टी फाइव था, सॉरी, फोर, सेवन सिक्स जा, ठीक है, फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। फिर से सेवन पे करेंगे, सेवन एट जा फिफ्टी सिक्स, इनकी मल्टीप्लाई करते हैं, एट टू जा सिक्सटीन, सिक्सटीन टू जा थर्टी टू, तो ये आ गया आपका, सॉरी हंड्रेड से भी मल्टीप्लाई कर देंगे थर्टी टू हंड्रेड, क्योंकि हंड्रेड भी है ना, तो ये प्रिंसिपल है आपका। नेक्स्ट में देखो बच्चों, सेम इसी तरीके से हम करेंगे बी पार्ट को, फोर पॉइंट फाइव जीरो, ये तो है आपका क्या, इंटरेस्ट, ठीक है। तो यहाँ हम लिखेंगे P is equal to four point five zero multiply hundred, क्योंकि फॉर्मूले से हंड्रेड आता है, फिर डिवाइड बाय मंथ। अब यहाँ क्लियर रखना है बच्चों, आपने टाइम मंथ में आ गया तो मंथ को ईयर में कैसे चेंज करोगे, फाइव डिवाइड बाय ट्वेल्व करके। पहले हमने थ्री सिक्सटी फाइव डिवाइड किया क्योंकि वो डेज में था, अब यहाँ मंथ में है तो एक साल में कितने महीने होते हैं, बारह, इसलिए ट्वेल्व से डिवाइड करेंगे तो ये आ जाएगा फाइव, टाइम है ना ये टाइम फाइव है तो five divide by twelve, divide का डिवाइड चला जाता है ऊपर तो ट्वेल्व आ जाएगा यहाँ पर, और साथ में है रेट, रेट है फाइव फोर पॉइंट फाइव है ना। अब हम इनको सॉल्व करेंगे इनके पॉइंट्स हटा के, ठीक है। तो सॉल्व करने के लिए हम यहाँ लिखते हैं एक बार फोर पॉइंट फाइव जीरो है तो फोर फिफ्टी, जैसे जैसे हम करेंगे वैसे वैसे इनके स्टेटमेंट को सॉल्व करते जाएंगे। Four fifty divide by hundred, फिर मल्टीप्लाई में हंड्रेड, फिर मल्टीप्लाई में ट्वेल्व, यहाँ पर है फाइव और यहाँ पर है forty five multiply ten. Cancel करते हैं आप बच्चों, फोर्टी फाइव से फोर्टी फाइव को कैंसिल कर देते हैं, टेन आ गया। हंड्रेड से हंड्रेड को कैंसिल कर देते हैं, फाइव के टेबल में फाइव टू ज़ा टेन, तो ये आ गया ट्वेल्व टू ज़ा ट्वेंटी फोर, टेन ज़ा टू फोर्टी, तो आंसर आ गया आपका टू फोर।
पहले आप बैठो।
थर्ड की स्टेटमेंट देखते हैं students, find the interest and the rate percent. अब इसमें क्या करना है हमें, एक तो हमें निकालना है इंटरेस्ट, ठीक है, यहाँ पे डैश दिया गया है, एक हमें निकालनी है रेट। अब इंटरेस्ट कैसे निकलेगा, इंटरेस्ट निकलेगा अमाउंट से, क्योंकि अमाउंट इसमें गिवन है, ठीक है। तो मैंने आपको एक फॉर्मूला बताया था कि जो अमाउंट होता है वो कैसे निकलता है, प्रिंसिपल और सिंपल इंटरेस्ट के सम से, ठीक है। अगर हमें सिंपल इंटरेस्ट निकालना है तो क्या हो जाएगा, सिंपल इंटरेस्ट हो जाएगा अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, ठीक है। तो यहां से हम इस फॉर्मूले का यूज करते हैं, simple interest is equal to amount कितना है इलेवन थाउजेंड एट हंड्रेड, ठीक है, माइनस करेंगे टेन थाउजेंड, तो ये हो जाएगा आपका, सॉरी एक जीरो एक्स्ट्रा लगे, टेन थाउजेंड, तो ये हो जाएगा एटीन हंड्रेड रुपीज़। ये आ गया आपका सिंपल इंटरेस्ट। अब सिंपल इंटरेस्ट पता है, प्रिंसिपल पता है, टाइम पता है, रेट निकालनी है तो उसके लिए फॉर्मूला बच्चों हम बनाते हैं। जैसे सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला क्या होता है, सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला होता है हमारे पास P R T divide by hundred, यही है। अब आपको क्या निकालना है, आर, तो आर के साथ जो कुछ भी एक्स्ट्रा है उसको एस आई के पास भेज देंगे, हंड्रेड ऊपर मल्टीप्लाई में जाएगा, पी और टी डिवाइड में आ जाएंगे, तो ये आपका फॉर्मूला बन गया। अब इसी फॉर्मूले का यूज करके निकालते हैं हम rate. Simple interest eighteen hundred multiply hundred divide by principal कितना है, प्रिंसिपल है हमारा टेन थाउजेंड, ठीक है, टेन थाउजेंड मल्टीप्लाई टाइम है टू ईयर्स, तो टू जीरो से टू जीरो कैंसिल करो, टू जीरो से टू जीरो, टू नाइन ज़ा एटीन, तो आंसर आ गया नाइन, और रेट को हमेशा परसेंटेज में लिखा जाता है नाइन परसेंट। नेक्स्ट फोर्थ में देखें बच्चों, इसमें हमें गिवन है a sum of money amounts to seven eighty rupees in two years. मतलब क्या है, एक सम ऑफ मनी, अब प्रिंसिपल कितना है वो हमें नहीं पता बच्चों। इस क्वेश्चन में बताया गया कि वो पैसे जो थे जिसका लेन देन हुआ वो सेवन एटी रुपीज़ हो जाते हैं टू ईयर्स में। अमाउंट है बच्चों, ये अमाउंट टोटल अमाउंट दो साल के बाद सात सौ अस्सी रुपये हो जाता है। And twelve thirty rupees in seven year, और सात साल में हो जाता है ट्वेल्व थर्टी। अब यहाँ पे सिर्फ टाइम और अमाउंट गिवन है। Find the principal and the rate of simple interest, तो हमें प्रिंसिपल भी निकालना है और रेट भी निकालनी है। इस तरह के क्वेश्चन के लिए बच्चों आपको मैं एक अमाउंट का फॉर्मूला बताता हूँ, आपने क्लियर रखना है। क्या, P into R T plus hundred divide by hundred, ठीक है, इज इक्वल टू अमाउंट। ये अमाउंट का फॉर्मूला होता है, ठीक है। अब इसको थोड़ा सा अगर हम मॉडिफाई करें तो ये बन जाएगा आपका हंड्रेड डिवाइड में इस तरफ जाएगा तो multiply P into R T plus hundred is equal to hundred A, या फिर ए मल्टीप्लाई हंड्रेड, ठीक है, ये बन गया। अब यहाँ पर दो हमारे पास अमाउंट है, लेकिन प्रिंसिपल और रेट दोनों में सेम रहेगा, ठीक है, क्योंकि उन्हीं पैसों का उन्हीं उसी रेट से टाइम अलग-अलग हो जाता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर लेंगे, क्योंकि दो अमाउंट है ना, तो ए वन जो है, ए वन कितना है सेवन एटी, ए टू कितना है, ए टू है ट्वेल्व थर्टी, ठीक है। तो ए वन के लिए हम जो है इक्वेशन बनाते हैं तो वो क्या बनेगी, पी वन इस फॉर्मूले से, P one into R one multiply R और टी का मतलब R multiply T one plus hundred is equal to hundred multiply A one, ठीक है। अब इसी तरह से दूसरी इक्वेशन बनाते हैं यहाँ पर, तो वो बनेगी बच्चों आपकी P two multiply R two T two plus hundred is equal to A two. अब आप देखें पी वन और पी टू ये तो सेम है क्योंकि प्रिंसिपल सेम रहेगा, तो इसलिए इसको तो रखेंगे हम पी, रेट भी सेम है तो आर, और टी को वन रखेंगे क्योंकि टाइम वन है, plus hundred is equal to hundred multiply A one, ठीक है। और यहाँ पर हो जाएगा बच्चों P into R into T two, T two time second plus hundred is equal to A two multiply by hundred, ठीक है। ये दोनों किससे बनाए मैंने, इस फॉर्मूले से, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, फर्स्ट इक्वेशन को सेकंड से करते हैं डिवाइड, ठीक है। तो ये डिवाइड करने पर या सेकंड को फर्स्ट से कर लो, मर्जी आपकी, तो सेकंड को फर्स्ट से कर देते हैं। तो सेकंड इक्वेशन आप लिखेंगे ऊपर आर, अब देखो यहाँ पर टी टू है, है ना, यहाँ लिखेंगे T two plus hundred is equal to divide में क्या आएगा, इधर वाली statement P into R T one plus hundred is equal to hundred multiply A two ऊपर और हंड्रेड मल्टीप्लाई ए वन नीचे, ठीक है। हंड्रेड से हंड्रेड हो जाएगा कैंसिल, यहाँ पर पी की वैल्यू हमें नहीं पता है तो पी रखेंगे इसको इंटू आर और टी टू, सेकेंड टाइम है सेवन ईयर तो सेवन आर हो जाएगा plus hundred divide by, sorry P से पी भी तो कैंसिल हो जाएगा बच्चों, सेम है ना, पी से पी कैंसिल हो गया तो ये आ गया seven R into hundred divide by first वाले में टाइम कितना है टू ईयर्स, तो two R plus hundred is equal to A two, second amount दे रखा है ट्वेल्व थर्टी, ठीक है, और फर्स्ट अमाउंट है सेवन एटी। अब ये कैंसिल होता है बच्चों, कर देते हैं, थ्री पे हो जाएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री ट्वेंटी सिक्स। तो हमारी इक्वेशन कुछ इस तरह से बन गई बच्चों, seven R plus hundred is equal to forty one by twenty six और डिवाइड में है two R plus hundred. Cross multiply आपको करनी आती होगी तो हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं, इधर ट्वेंटी सिक्स को सेवन से करेंगे तो आएगा one eighty two R plus twenty six को हंड्रेड से करेंगे तो twenty six hundred plus forty one को टू से करेंगे तो सॉरी प्लस नहीं आएगा, equal to eighty two R plus forty one को हंड्रेड से करेंगे फोर्टी वन हंड्रेड। अब आर वाली स्टेटमेंट को एक तरफ करो, वन एटी टू आर, ये इधर प्लस का इधर आएगा तो माइनस का एटी टू आर, ठीक है, is equal to forty one hundred इधर पहले से है माइनस ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड, ठीक है, इसको माइनस करोगे तो आ जाएगा hundred R is equal to, इसको माइनस करोगे तो आप आएगा फिफ्टीन हंड्रेड, हंड्रेड इधर मल्टीप्लाई में इस तरफ शिफ्ट करेंगे डिवाइड में, जीरो से जीरो कैंसिल, तो आर आ गया, रेट आ गया आपका फिफ्टीन परसेंट, ठीक है। अब रेट पता चलने के बाद हमारे पास स्टेटमेंट आ गई, देखो प्रिंसिपल हमें निकालना है तो हम किसी एक इक्वेशन का यूज करेंगे। फर्स्ट का करते हैं यहाँ पर पी वन, आर वन और टी वन, तो पी हमें निकालना है, रेट हमारे पास आ चुकी है फिफ्टीन, तो फिफ्टीन मल्टीप्लाई टाइम कितना है, फर्स्ट वाला टाइम है two years plus hundred is equal to hundred multiply A one कितना है सेवन एटी, ठीक है। अब P into fifteen multiply two करेंगे तो फिफ्टीन टू जा thirty, thirty plus hundred is equal to hundred multiply seven eighty, ठीक है। थर्टी प्लस हंड्रेड कितना होता है वन थर्टी, तो P multiply one thirty is equal to hundred multiply seven eighty. अब वन थर्टी को मल्टीप्लाई वाले को शिफ्ट करेंगे डिवाइड में तो ये हो जाएगा hundred multiply seven eighty divide by one thirty, zero से जीरो कैंसिल, थर्टीन सिक्स जा सेवेंटी एट, तो सिक्स हंड्रेड आपका प्रिंसिपल।
Next question है dear students, fifth question, how much in how much time will the sum of money double itself if invested at 8% simple interest per annum?
मतलब क्या है कि कितने समय में, एक सम ऑफ मनी मीन्स अब प्रिंसिपल हमें इसमें पता नहीं है इस क्वेश्चन में कितना है, ठीक है, कुछ पैसे हैं वो कितने समय में खुद को डबल कर लेंगे। मीन्स क्या है कि ब्याज, जितने पैसे उतना ही उस पर ब्याज लग जाएगा, तो वो डबल हो जाएँगे। रेट दे रखिए एट परसेंट, तो यहाँ पे गिवन हमें क्या है रेट, रेट जो है वो है एट परसेंट। टाइम हमें फाइंड आउट करना है, तो यहाँ पे हिंट भी हमें दे रखा है, let the principal be hundred, interest will also be hundred, तो इंटरेस्ट भी हंड्रेड हो जाएगा, है ना, क्योंकि डबल कर देता है पैसा इसको। हम यहाँ लिखेंगे let principal is equal to hundred rupees, सौ रुपए हमने मान लिया प्रिंसिपल है, तो सिंपल इंटरेस्ट भी कितना हो जाएगा, सेम हंड्रेड रुपीज, तभी तो दोनों मिलके डबल हो जाएगा टू हंड्रेड, हंड्रेड का डबल टू हंड्रेड होता है ना, इसलिए। अब हम यहाँ पर सिंपल इंटरेस्ट वाला फॉर्मूला लगाते हैं, P R T divide by hundred is equal to simple interest. तो ये हो जाएगा पी की जगह पे हंड्रेड मल्टीप्लाई रेट है एट, मल्टीप्लाई टाइम हमें फाइंड आउट करना है, डिवाइड बाई हंड्रेड और सिंपल इंटरेस्ट भी हंड्रेड। अब ये हंड्रेड कहाँ से आया, ये हमने लेट किया। अगर यहाँ पे आप एक्स लोगे तब भी सेम आंसर आएगा, ठीक है, एक्स मान लो तो ये हो जाएगा एक्स, ठीक है। यहाँ हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल, तो आप देखिए टी के साथ एट मल्टीप्लाई में, इसको अगर हम शिफ्ट करते हैं राइट में तो टी इज इक्वल टू आ जाएगा हंड्रेड बाई एट, फोर पे कैंसिल करते हैं, फोर टू ज़ा एट, फोर, फोर ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, twenty five by two years लिखो या फिर मिक्स फ्रैक्शन में चेंज करोगे तो twelve one by two years, ठीक है, ये टाइम है, मतलब बारह साल पूरे और हाफ ईयर साथ में, ठीक है, इतने समय में पैसा डबल हो जाएगा। नेक्स्ट जो है सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं। Sixth question, find compound interest. अब बच्चों compound interest जो होता है वो आपने ध्यान रखना है कि compound interest को डायरेक्ट हम नहीं निकाल सकते हैं। इसके लिए फॉर्मूला क्या होता है, अब compound interest जो होगा वो होगा अमाउंट माइनस प्रिंसिपल, जैसे सिंपल इंटरेस्ट था। अब अमाउंट का फॉर्मूला जो है, जब compound interest निकालते हैं तो अमाउंट का बच्चों फॉर्मूला जो होता है वो होता है P इंटू, वैसे तो होता है one plus R by hundred power N, N means time, ठीक है, यहाँ एन लो या टी लो आपकी मर्जी है, दोनों में से कुछ भी आप ले सकते हो। ये हो गया प्रिंसिपल, रेट और टाइम, टी भी लिख सकते हो आप यहाँ पर। और इसको थोड़ा सा मैं मॉडिफाई कर देता हूँ, आपको सिंपल रहेगा। इसको आपने लिखना है hundred plus R divide by hundred power N, ठीक है, ये फॉर्मूला आपने यूज करना है। वैसे बुक्स में ये लिखा होता है तो ये दोनों इक्विवेलेंट है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ऐसा करोगे तो बिल्कुल सिंपल रहेगा, पहले हंड्रेड में रेट प्लस करो फिर डिवाइड बाय हंड्रेड कर दो, ठीक है। अब यहाँ पर हम क्या लेंगे, फर्स्ट में हमें compound interest निकालना है तो उसके लिए पहले अमाउंट निकालना पड़ेगा। अमाउंट आएगा हमारा
Compound interest principal है सेवन थाउज़ेंड, तो हम यहाँ लिखेंगे A is equal to seven thousand into और हंड्रेड प्लस रेट है आपका इस क्वेश्चन का ten percent, ten divide by hundred. अब बहुत से बच्चे यहाँ गलती करते हैं कैंसिल करने की, कैंसिल नहीं करना है। पावर कितनी आ जाएगी? पावर आ जाएगी जितना टाइम है, फोर इयर्स, तो फोर। अब इसको कैसे करना है आपने, seven thousand multiply hundred plus ten हो जाएगा one hundred ten divide by hundred. अब ये जो स्टेटमेंट आई है इसको उतनी ही बार मल्टीप्लाई में आपने लिखना है जितनी पावर होगी। पावर यहाँ पे फोर है तो आप इसको फोर टाइम्स मल्टीप्लाई में लिखेंगे, one hundred ten divide by hundred, one hundred ten divide by hundred and one hundred ten divide by hundred. जो कैंसिल होता है करो, टू जीरो से टू जीरो, वन जीरो से वन जीरो, सेम यहाँ पे वन जीरो से वन जीरो से वन जीरो से वन जीरो, सेम यहाँ पे एक जीरो नीचे बच गई। अब इन सब की आप मल्टीप्लाई करोगे one zero two four eight seven, ठीक है, ये इन सब की सेवन इलेवन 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 और इलेवन, ये आ गया। अब नीचे टेन है तो एक के बाद पॉइंट लगा देंगे, ये अमाउंट आ गया बच्चों। अब हमें तो चाहिए compound interest, तो हम क्या लिखेंगे, अमाउंट माइनस अमाउंट है one zero two sorry four eight point seven, इसमें से सेवन थाउजेंड को माइनस करना है आपने, तो सेवन थाउजेंड पॉइंट जीरो लिखना है। माइनस करेंगे तो सेवन पॉइंट का point eight four two ten minus seven three, तो ये आ गया आपका compound interest, ठीक है। सेवेंथ करते हैं, सेम हम करेंगे इस क्वेश्चन में भी compound interest के लिए अमाउंट निकालेंगे पहले। अब इस क्वेश्चन में जो प्रिंसिपल है वो है thirty thousand rupees multiply by hundred plus rate कितना है इस बार twelve percent, hundred plus twelve divide by hundred, और पावर है यहाँ पे बच्चों टू ईयर्स, है ना, तो ये हो जाएगा thirty thousand multiply hundred plus twelve one hundred twelve divide by hundred multiply one hundred twelve divide by hundred. दो बार क्यों लिखा, क्योंकि पावर टू है। अब टू जीरो से two zero cancel, two zero से टू जीरो, और कुछ कैंसिल नहीं हो रहा, तो वन हंड्रेड ट्वेल्व को वन हंड्रेड ट्वेल्व से फिर थ्री से, तो ये आ जाएगा आपका answer thirty seven thousand six hundred thirty two, ठीक है। अब इसमें से हम माइनस कर देंगे प्रिंसिपल को, तो हमारा आंसर आ जाएगा compound interest कितना आएगा thirty seven thousand six hundred thirty two. इसमें से हम माइनस करेंगे थर्टी थाउजेंड को, तो ये आ जाएगा seven thousand six hundred thirty two rupees. Eighth की स्टेटमेंट में देखें students, Rajan borrowed five thousand rupees at eight percent per annum for three years. अब प्रिंसिपल जो है वो है फाइव थाउजेंड P is equal to five thousand, rate eight percent है और टाइम है थ्री इयर्स। तो हमें करना क्या है, find the difference between compound interest and simple interest assuming compounded annually. तो हमें सिंपल इंटरेस्ट भी निकालना है, compound interest भी। फिर हमें बताना है कि किसमें ज़्यादा, सॉरी, उनका डिफरेंस क्या है, कौन ज़्यादा कौन कम है, क्या डिफरेंस है। तो पहले हम निकालते हैं compound interest. तो अमाउंट क्या होता है, अमाउंट होता है, सॉरी, compound interest कैसे निकालते हैं हम, C I is equal to amount minus principal. और ए का फॉर्मूला आपको पता है, ए का फॉर्मूला क्या है, P principal five thousand into hundred plus rate eight divide by hundred और पावर जितनी टाइम है, ठीक है। अब ये आ जाएगा five thousand multiply one hundred eight divide by hundred multiply one hundred eight divide by hundred and multiply one hundred eight divide by hundred. तीन बार क्यों लिखा, क्योंकि पावर थ्री है। तो टू जीरो से टू जीरो, वन जीरो से वन जीरो। फाइव की टेबल पे फाइव वन जा फाइव, फाइव टू जा टेन, टू पे कैंसिल करेंगे इसको, टू फाइव जा टेन, टू फोर जा एट। आगे इसको कैंसिल करने का फायदा नहीं है, तीनों को मल्टीप्लाई करके दो के बाद पॉइंट लगाते हैं। तो ये हो जाएगा आपका, अगर हम इसको कैलकुलेट करते हैं तो six two nine eight five six, दो के बाद पॉइंट लगाएंगे तो ये आ गया six thousand two hundred ninety eight point five six rupees amount. तो compound interest क्या हो जाएगा, इसमें से हम माइनस करेंगे six two nine eight point five six में से सिक्स थाउ-, फाइव थाउजेंड, सॉरी, जो हमारा प्रिंसिपल है five thousand point zero zero लिख देना आपने। तो ये आ जाएगा सिक्स फाइव और यहाँ से एट नाइन टू वन, ठीक है। compound interest को यहीं छोड़ के अब हम कैलकुलेट करेंगे सिंपल इंटरेस्ट। तो सिंपल इंटरेस्ट का तो फॉर्मूला सिंपल है, क्या है formula, S I is equal to P R T. तो five thousand multiply rate eight percent multiply time three divide by hundred. तो डू-, अ, डबल जीरो से डबल जीरो कैंसिल, तो ये हो जाएगा आपका एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, फाइव ज़ा ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। ये आ गया आपका सिंपल इंटरेस्ट। अब देखो ये दोनों में से कौन ज़्यादा है, compound interest ज़्यादा है, तो इनका हमें डिफरेंस निकालना है, तो हम यहाँ लिखेंगे डिफरेंस is equal to, ज़्यादा वाले को पहले लिखेंगे twelve hundred ninety eight point five six, इसमें से माइनस कर देंगे ट्वेल्व हंड्रेड, तो ये आ जाएगा दोनों का डिफरेंस कितना आ जाएगा ninety eight point five six rupees, ठीक है। नेक्स्ट, नेक्स्ट में देखें स्टूडेंट्स, अ, अशाना डिपॉजिटेड ट्वेल्व थाउजेंड रुपीज़, तो प्रिंसिपल आपका हो गया ट्वेल्व थाउजेंड, ठीक है, rupees in a bank for two years, तो टाइम है यहाँ पर two years. It is compounded annually, compounded annually ये भी बात ध्यान रखनी है आपने, क्योंकि हाफ ईयर एनुअली का मतलब होता है पूरे साल के बाद अमाउंट जो है वो इकट्ठा होगा, इंटरेस्ट लगेगा। अगर यहाँ हाफ ईयरली हो तो होता है छः छः महीने के बाद, ठीक है।
नाइन परसेंट हो जाएगी आपकी रेट। अब क्या है, what amount will she receive on maturity, मतलब जब ये टाइम पीरियड पूरा हो जाएगा तो कितना उसको अमाउंट मिलेगा। तो सीधा हमें अमाउंट बताना है, तो अमाउंट वाला फॉर्मूला हमारा यूज करेंगे हम, A is equal to P principal into hundred plus rate है नाइन डिवाइड बाई हंड्रेड और पावर हो जाएगी आपकी जितना टाइम है टू, तो ये हो जाएगा आपका twelve thousand multiply hundred plus nine, one hundred nine divide by hundred multiply one hundred nine divide by hundred. Two zero से टू जीरो कैंसिल करेंगे, वन जीरो से वन जीरो, आगे कैंसिल करने का फायदा नहीं है, सीधा मल्टीप्लाई करेंगे इन तीनों को और एक के बाद पॉइंट, तो आंसर आएगा आपका one four two five seven two, ठीक है। अब हमें लगाना है ए के बाद पॉइंट, तो यहां आ जाएगा पॉइंट, तो आंसर आ गया fourteen thousand two hundred fifty seven point two zero भी लिख सकते हो, टू रुपीज भी लिख सकते हो, ठीक है। ये आ गया आपका आंसर। नेक्स्ट टेंथ की स्टेटमेंट देखते हैं students, find the interest earned on five thousand rupees for two years at twelve percent compounded annually. तो compound interest निकालना है बच्चों हमने, तो हम क्या करेंगे, compound interest amount minus principal. तो अमाउंट का फॉर्मूला, प्रिंसिपल हमारा कितना है इस बार five thousand multiply bracket hundred plus rate करना होता है हमें, तो hundred plus twelve divide by hundred और पावर कितनी करनी है, पावर करनी है टू, माइनस करना है प्रिंसिपल फाइव थाउजेंड, ठीक है। अब यहां पर हो जाएगा आपका five thousand multiply one hundred twelve divide by hundred multiply one hundred twelve divide by hundred. Two zero से टू जीरो कैंसिल, वन जीरो से वन जीरो, टू की, फाइव की टेबल में फाइव टू ज़ा टेन, टू पे कैंसिल करेंगे तो फिफ्टी सिक्स आ जाएगा। फिफ्टी सिक्स को वन हंड्रेड ट्वेल्व से मल्टीप्लाई, तो ये बन जाएगा आपका six thousand two hundred seventy two, minus करना है फाइव थाउजेंड, तो इंटरेस्ट आ जाएगा आपका twelve hundred seventy two rupees. Next वाले के दो पार्ट हैं बच्चों हमारे पास, दोनों में हमें अमाउंट और compound interest निकालना है, फॉर्मूला हमारा सेम रहेगा। तो क्या करेंगे, seventy two thousand principal into hundred plus rate करना होता है, तो वन हंड्रेड सिक्स आ जाएगा बच्चों, डिवाइड बाय हंड्रेड। और कितनी बार इसको लेना है हमें, कितनी बार इसको लेना है मल्टीप्लाई में, जितना टाइम है, टाइम थ्री है तो थ्री टाइम्स इसको आपने मल्टीप्लाई में ले लेना है और मल्टीप्लाई बाय हंड्रेड, ठीक है। अब जो कैंसिल होता है टू जीरो से टू जीरो, वन जीरो से वन जीरो, ठीक है, आगे कैंसिल करने का फायदा नहीं है, तो मल्टीप्लाई आपने करवा देनी है इन तीनों की सेवेंटी टू के साथ। तो बच्चों आंसर आपका बनेगा eighty five thousand seven hundred fifty three point one five two, ठीक है, क्योंकि तीन के बाद पॉइंट लगेगा। तो आपने याद रखना है जब भी रुपीज वाला आप, अ, स्टेटमेंट सम करें तो दो नंबर्स तक ही आपने राउंड ऑफ कर देना है। इसके बाद अगर ये नंबर अगर फाइव से ज़्यादा है तो इसको एक बढ़ा दो, अगर कम है तो छोड़ दो, ठीक है। अब आपने क्या करना है, ये आपका आंसर आ गया।
compound interest, ठीक है, सॉरी अमाउंट, compound interest कितना हो जाएगा, सी आई कितना हो जाएगा, अमाउंट 85,753.15 नहीं बोलेंगे, 15 बोलेंगे, इसमें से माइनस कर देंगे जो हमारा प्रिंसिपल था, ठीक है। तो ये हो जाएगा आपका 5 1 पॉइंट का पॉइंट रहेगा, 3 5 7, 5 में से 2 3 और 8 में से 7 1, ये compound interest हो गया। ये हो गया आपका ए पार्ट, ठीक है। सेम वे में आपने करना है बी पार्ट को। बी पार्ट में हमारे पास जो स्टेटमेंट है उसका हम यूज करेंगे पहले अमाउंट निकालने के लिए। अमाउंट आएगा, प्रिंसिपल है 5000 मल्टीप्लाई 100 प्लस 9, 109 हो जाएगा। कितनी बार आएगा, 2 times, divide by 100 multiply 109 divide by 100, ठीक है। 2 0 से 2 0, 1 0 से 1 0। अब भी 5 पे कैंसिल होता है लेकिन करना नहीं है, तो इसको आपने मल्टीप्लाई करना है 109 को 109 से, तो उसके बाद जो आएगा उसको 5 से, ठीक है। तो आंसर आपका बनेगा 59405 और एक के बाद पॉइंट है तो ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। अब हमें compound interest भी इसमें निकालना है बच्चों, तो इसमें से हम माइनस करेंगे 5940.5 में से 5000 को हम माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा 5049, ये आपका आंसर। ट्वेल्थ में देखें, find the principal if it amounted to 16,000। Amount हमें गिवन है बच्चों, अमाउंट गिवन है कितना है, 16,335 रुपीज। तो क्या होता है, at the rate 10%, rate भी गिवन है 10%, तो हमें प्रिंसिपल निकालना है कितना है। तो फॉर्मूला हम वही यूज करेंगे, principal into hundred plus rate divide by hundred power N is equal to amount. ये अमाउंट होता है, तो पी की जगह पी रहने दो, into hundred plus R, hundred plus ten, rate ten है तो one hundred ten divide by hundred हो जाएगा, पावर एन है तो ये है 2 इयर्स के लिए, तो पावर रखेंगे 2 और अमाउंट हो जाएगा 16335, ठीक है। अब इसको हम सॉल्व करते हैं तो ये हो जाएगा P इंटू 0 से 0 कैंसिल, इलेवन बाई टेन, कितनी बार, दो बार, eleven by ten multiply eleven by ten is equal to sixteen three thirty five. अब आपने एक चीज नोट करनी है यहाँ पर, जो P के साथ मल्टीप्लाई में होगा इधर ऊपर, उसको हम शिफ्ट करेंगे तो वो डिवाइड में जाएगा बच्चों। तो यहाँ पे करते हैं P is equal to, जो पहले से राइट साइड में है 16,335 उसको लिखेंगे, डिवाइड का साइन लगाएंगे और क्या करेंगे, जो ऊपर है, ऊपर है 11 11, तो इसको आपने ले जाना है नीचे, और नीचे 10 10 है, ये ऊपर चला जाएगा, 10 मल्टीप्लाई 10। अब 11 पे कैंसिल करेंगे इसको, 16,335 को, तो ये आपका पूरा पूरा कैंसिल हो जाएगा। 11 पे करेंगे, 11 वन जा 11, यहाँ से बचा 553, 11 फोर जा 44, 11 एट जा 88, 11 फाइव जा 55। आपने खुद करके देखना है इसको डिवाइड, ठीक है। फिर आप दोबारा 11 से करेंगे जब आप, तो ये बच जाएगा आपका 135, ठीक है। अब 10 10 इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो 13,500 रुपीज ये आपका प्रिंसिपल आ गया, ठीक है। सिंपल है ना। नेक्स्ट थर्टीन में देखें students, in how many years will 8800 amounts to. अब देखो प्रिंसिपल भी गिवन है, अमाउंट भी गिवन है, रेट भी गिवन है, टाइम हमें निकालना है, तो हम वही अपना फॉर्मूला यूज करेंगे फिर से। Principal 8800 into 100 plus rate, 100 plus rate कितनी है 10, डिवाइड बाय 100 मल्टी, ऊपर जो पावर आएगी टाइम, टाइम को टी लिख दो, एन लिख दो, एक ही बात है, इज इक्वल टू अमाउंट कितना है इस बार, अमाउंट है आपका 10,648, ठीक है। अब आपने एक चीज नोट करनी है यहाँ पर कि इसके ऊपर तो पावर है, इस ब्रैकेट के ऊपर, इसको तो इधर ही रखो, तो ये हो जाएगा 110 divide by 100 power T is equal to, ये इधर पहले से है, है ना, है ना। अब 8800 इधर मल्टीप्लाई में है ब्रैकेट के साथ, इधर शिफ्ट करेंगे तो जाएगा डिवाइड में, ये बात आपने क्लियर रखनी है। अब इधर 0 से 0 कैंसिल कर दो तो ये है 11 बाई 10 पावर आ जाएगी टी, तो इधर भी हमें इसको 11 और 10 की पावर में कन्वर्ट करना है, ठीक है। अब 10 की पावर तो तभी आएगी जब 100 बचेगा नीचे या 1000 बचेगा, तो ये कैंसिल होगा बच्चों, पूरा पूरा कैंसिल ये होगा। अ, टेन सिक्स फोर्टी एट जो है वो अगर हम 11 से डिवाइड करते हैं ना, पूरा पूरा कैंसिल होता है ये, तो 11 से इसको कैंसिल करेंगे, ये आ जाएगा इलेवन नाइन ज़ा नाइन्टी नाइन, वन जीरो सिक्स को हमने इक्वेट किया, उसके बाद इलेवन सिक्स पे जाएगा सिक्सटी सिक्स और इलेवन एट जा एटी एट, पूरा पूरा हो गया कैंसिल। इलेवन एट जा एटी एट तो एट हंड्रेड आ गया। फिर अब हम इसको 8 पे कैंसिल करेंगे बच्चों, एट वन जा एट हंड्रेड आ गया नीचे, यहाँ 8 पे कैंसिल करेंगे, एट वन जा एट, फिर यहाँ सिक्सटीन, एट टू जा सिक्सटीन, एट वन जा एट, तो वन ट्वेंटी वन बाई हंड्रेड। अब वन ट्वेंटी वन को हम लिख सकते हैं इलेवन मल्टीप्लाई इलेवन और हंड्रेड को लिख सकते हैं टेन मल्टीप्लाई टेन, ठीक है। तो ये हो जाएगा eleven by ten power T, इधर हो जाएगा इलेवन स्क्वायर और टेन स्क्वायर, तो eleven by ten power two कर दिया हमने। अब दोनों तरफ eleven by ten base same, तो पावर भी सेम होती है, तो यहाँ से आ जाएगा T is equal to two, time आ गया 2 ईयर्स। इस तरह से सॉल्व करना है। नेक्स्ट फोर्टीन्थ में एट व्हाट रेट, अब देखो फोर्टीन्थ में हमें निकालनी पड़ेगी rate, compound interest will four thousand of will four thousand amounts to five thousand three hundred twenty four in 3 years. Time भी गिवन है, अमाउंट भी गिवन है और प्रिंसिपल भी, तो वही फॉर्मूला हम यूज करेंगे, principal into 100 plus rate divide by 100 power T. Time कितना है 3 इयर्स, तो 3 करेंगे, is equal to amount, amount है 5324, ठीक है। अब ये मल्टीप्लाई में है, इसको डिवाइड में लेके जा सकते हैं हम, लेकिन यहाँ पर पहले हाँ डिवाइड में ही ले जाओ तो ये आ जाएगा, तो यहाँ पर हम लिखते हैं 100 plus R divide by 100 power 3, और यहाँ पर है आपकी स्टेटमेंट 5324, 4000 डिवाइड में इधर मल्टीप्लाई में था, डिवाइड में आ जाएगा, 4 पे ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे, फोर वन जा फोर, थाउजेंड आ गया, फोर वन जा फोर, थर्टीन फोर थ्री जा ट्वेल्व, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व, फोर वन ज़ा फोर, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखें, इधर है पावर थ्री, अगर हमें पावर थ्री को कैंसिल करना है तो इसको हम क्यूब पावर में अगर लिखना चाहें तो इसको हम लिख सकते हैं थर्टीन थर्टी वन जो होता है ना, इसके अगर आप फैक्टर बनाओगे तो ये बनेंगे eleven multiply eleven multiply eleven, और थाउजेंड के होते हैं बच्चों ten multiply ten multiply ten, तो इसको हम लिख सकते हैं इलेवन पावर थ्री, इसको टेन पावर थ्री। तो यहाँ पर हो जाएगा hundred plus R divide by hundred, ये हंड्रेड से हंड्रेड कैंसिल मत कर देना इसको, क्योंकि अभी प्लस में आर है। Power three is equal to इसको हम लिख सकते हैं eleven by ten power three. अब दोनों तरफ पावर सेम है तो कैंसिल कर दो, तो ये बन गई आपकी statement hundred plus R divide by hundred is equal to eleven by ten. अब हंड्रेड प्लस आर के साथ डिवाइड में हंड्रेड है, डिवाइड वाले हंड्रेड को शिफ्ट करना है अपने राइट में, तो ये मल्टीप्लाई में चला जाएगा, hundred plus R is equal to eleven by ten multiply by hundred. Zero से जीरो कैंसिल, तो आंसर आ गया वन हंड्रेड टेन, और आर के साथ प्लस का हंड्रेड है, इसको शिफ्ट करेंगे तो ये जाएगा माइनस में वन हंड्रेड टेन माइनस हंड्रेड, तो आंसर आ गया आपका टेन परसेंट, ठीक है, इस तरह से। नेक्स्ट फिफ्टींथ में देखिए, find the compound interest on sum of, अब प्रिंसिपल दे रखा है, रेट दे रखा है और टाइम भी दे रखा है, तो सिंपल क्वेश्चन है आपका compound interest का। अमाउंट का formula seven thousand into hundred plus rate, rate कितनी है eight divide by hundred, power जो टाइम है टू है तो टू, और माइनस कर देना आपने सेवन थाउजेंड, क्योंकि सीधा मैंने फॉर्मूला लगा दिया compound interest का, ये तो अमाउंट आएगा, अमाउंट में से इसको माइनस करेंगे तो ब्याज हमें पता चल जाएगा। तो हो जाएगा seven thousand multiply one hundred eight divide by hundred, कितनी बार, जितना टाइम है टू टाइम्स, तो one hundred eight divide by hundred, जो कैंसिल होता है करो टू जीरो से टू जीरो, वन जीरो से वन जीरो। अब हम कर देंगे बच्चों इनकी मल्टीप्लाई, ठीक है, तो मल्टीप्लाई करेंगे वन जीरो एट को वन जीरो एट के साथ, और फिर आएगा जो आंसर उसको सेवन के साथ, ठीक है, तो ये आपका बन जाएगा eighty one thousand six hundred forty eight, लेकिन एक के बाद पॉइंट लगेगा, तो यहाँ पॉइंट, इसमें से सेवन थाउजेंड हमें माइनस करना है बच्चों, तो ये स्टेटमेंट कुछ इस तरह से हो जाएगी आपकी eight one six four point eight, इसमें से सेवन थाउजेंड को आप माइनस करेंगे तो ये आ जाएगा एट, यहाँ से आ जाएगा फोर सिक्स वन वन, तो ये आपका आंसर आ गया। सिक्सटीन में देखें, calculate the compound interest on twenty thousand for one and half year at the rate of ten percent per annum compounded semi annually. अब यहाँ पे आपने ध्यान देना है थोड़ा सा, फॉर्मूले में थोड़ा चेंज आएगा, वो आपने क्या ध्यान देना है, amount is equal to P into, यहाँ तक तो सेम है, यहाँ चेंज आएगा hundred plus R divide by, या फिर हंड्रेड नहीं आएगा बच्चों यहाँ पे क्योंकि टू हंड्रेड हो जाएगा, तो ये आपका आएगा one plus R by two hundred. इसको अभी आपने इसी तरह से लेना है, ठीक है, अब वो फॉर्मूला नहीं यूज करना है, one plus R by two hundred power two T, ठीक है, टाइम को डबल करना पड़ेगा, बात समझ आ रही है, क्योंकि एक साल में वन ईयर में कितने सिक्स मंथ्स बनेंगे, टू बनेंगे, पहले छः महीने और बाद वाले, ठीक है, तो टू हाफ ईयर बनेंगे। बात समझ आ रही है? इसलिए हम टू से इसको मल्टीप्लाई कर रहे हैं टाइम को। तो यहाँ पर पहले हम देखते हैं टाइम हमारा जो है वो फ्रैक्शन में है, तो इसको सॉल्व कर लो। टाइम कितना हो जाएगा, टू वन ज़ा two plus one three, three by two years, ये टाइम है। और रेट भी टेन परसेंट है, टाइम सम भी दे रखा हमें, तो हम यहाँ लिखेंगे amount is equal to, compound interest निकालना है तो पहले अमाउंट निकालेंगे। Amount is equal to P, P कितना है twenty thousand multiply one plus R, rate कितनी है ten percent, ten by two hundred और पावर हो जाएगी two multiply three by two. ये थ्री बाई टू कहाँ से आया, टी की वैल्यू, टाइम की वैल्यू, ठीक है। अब यहाँ टू से टू हो गया कैंसिल, यहाँ जीरो से जीरो कैंसिल कर दो। अब इसको सॉल्व करने का मैं मेथड आपको बताता हूँ, बिल्कुल आसान। इसको कैसे सॉल्व किया जाए, आपने यहाँ जो नंबर होगा उसकी वन से मल्टीप्लाई करनी है और ये प्लस कर देना है, ठीक है। तो ट्वेंटी वन ज़ा twenty plus one twenty one, तो ये आ जाएगा ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी। अब कितनी बार लिखना है, जितना यहाँ पे बचेगा, टू से टू तो कैंसिल हो चुका है, थ्री बच गया, तो three times twenty one by twenty, twenty one by twenty, one two three, one two three, three zero तो होगी कैंसिल। अब टू की टेबल पे टू वन ज़ा टू, टू टेन ज़ा ट्वेंटी, टू वन ज़ा टू, टू फाइव ज़ा टेन, आगे ये कैंसिल नहीं होगा, टू जो है वो किसी के साथ भी कैंसिल नहीं होगा। ये आ जाएगा आपका four six three zero five और डिवाइड में टू है तो टू से डिवाइड कर देते हैं इसको, पॉइंट में बच्चों आपका आंसर आ जाएगा, कितना आएगा two twenty three thousand one hundred fifty two point five, ठीक है। अब ये तो आया अमाउंट, हमें चाहिए compound interest, तो compound interest के लिए क्या करोगे, अमाउंट में से माइनस करोगे प्रिंसिपल को, ट्वेंटी थाउजेंड को, ठीक है। तो ये आ जाएगा five point two five one three, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ गया। नेक्स्ट सेवनटीन्थ में देखें, find the compound interest on one sixty for sorry one lakh sixty thousand for two years ten percent semi annually. Semi annually वाला फॉर्मूला हम यूज करेंगे। Amount is equal to P, principal कितना है वन लाख सिक्सटी थाउजेंड, ठीक है, into one plus rate ten by two hundred, ठीक है, सेमी एनुअली में टू हंड्रेड और power two multiply time, time है टू ईयर्स, टू टू जा फोर हो जाएगा, जीरो से जीरो कैंसिल करनी है तो आ जाएगा one lakh sixty thousand multiply, मैंने आपको कैसे बताया, ट्वेंटी को यहाँ मल्टीप्लाई करो, ट्वेंटी वन या ट्वेंटी, और जो यहाँ पे होगा वो प्लस कर दो, वन है तो twenty plus one twenty one by twenty, कितनी बार लिखना है, टू टू जा four, four times, twenty one by twenty, twenty one by twenty और ट्वेंटी वन बाई ट्वेंटी, ठीक है, क्लियर। अब चार जीरो है, एक दो तीन चार, तो ऊपर एक दो तीन चार कैंसिल, टू पे कैंसिल करेंगे, टू एट जा सिक्सटीन, टू पे टू फोर जा एट, फिर टू पे टू टू जा फोर और टू से टू, ये कैंसिल हो गए। ट्वेंटी वन को फोर टाइम्स हम कर देते हैं मल्टीप्लाई, तो ये आ जाएगा आपका one nine four four eight one, ठीक है। तो इतना अमाउंट हो गया, हमें क्या निकालना है, फाइंड द compound interest. तो इसमें से compound interest कितना आ जाएगा? One lakh ninety four thousand four hundred eighty one में से वन लैख सिक्सटी थाउजेंड को आपने बच्चों कर देना है minus one eight four four three, तो ये आपका आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट एटीन्थ में देखें बच्चों, the population of a town increase four percent annually. किसी टाउन की पॉपुलेशन चार परसेंट एनुअली के हिसाब से इंक्रीज कर रही है। If present population is fifty four thousand eighty, what was the population two years ago. अब देखो, अगर तो पॉपुलेशन पूछी गई होती दो साल बाद की, तब तो पी की वैल्यू आप लेते ये वाली। अब दो साल पहले वाली जो होगी वो ओरिजिनल पॉपुलेशन होगी, ये अमाउंट की जगह ए की जगह आएगा। तो आपने लिखना है let population, population two years ago, दो साल पहले पॉपुलेशन को हम मान लेते हैं पी, ठीक है। और अब वाली current population, current, uh, population, current population हो जाएगी बच्चों आपकी फिफ्टी फोर थाउजेंड एटी, ठीक है। और रेट जो है आर की वैल्यू है फोर परसेंट, तो हमें बताना है कि ये पी की वैल्यू कितनी आएगी। तो उसके लिए फॉर्मूला लगाएंगे हम, P into hundred plus rate, rate है four, divide by hundred is equal to amount, amount कितना है फिफ्टी फोर थाउजेंड एटी। अब पी के साथ मल्टीप्लाई में क्या है, वन हंड्रेड फोर ऊपर हो जाएगा, divide by hundred is equal to fifty four thousand eighty, ठीक है। अब राइट साइड में जब हम शिफ्ट करेंगे इसको तो वन हंड्रेड फोर जाएगा नीचे, हंड्रेड जाएगा ऊपर, तो पी की वैल्यू आपकी आ जाएगी fifty four zero eighty multiply hundred multiply hundred divide by one zero four, sorry two times आएगा बच्चों, टाइम भी लेना होता है ना, पावर टाइम, तो दो बार आएगा ये मल्टीप्लाई में, पावर टू है तो नीचे दो बार आ जाएगा, क्लियर। अब इसको कैंसिल करते हैं, एट पे कैंसिल हो जाएगा, एट वन ज़ा एट, एट टू एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर, इसको एट पे करेंगे, एट सिक्स ज़ा फोर्टी एट, एट सेवन जा फिफ्टी सिक्स, फोर बच जाएगा, एट सिक्स जा forty eight, zero as it is, ठीक है, ये आ गया। फिर से एट पे कैंसिल करते हैं, एट थर्टीन आ जाएगा, एट पे कैंसिल करते हैं, एट एट जा सिक्सटी फोर, ठीक है, तो एट फोर जा और एट फाइव जा, ये पूरा पूरा कैंसिल हो गया। फिर से फिर थर्टीन पे कैंसिल करेंगे इसको, डिवाइड बाई थर्टीन कर दो तो सिक्सटी फाइव आ जाएगा बच्चों, ठीक है, थर्टीन सिक्स जा और थर्टीन फाइव जा सिक्सटी, और फिर से थर्टीन पे करेंगे, थर्टीन फाइव जा सिक्सटी फाइव, तो ये आ गया five multiply hundred multiply hundred, तो ये हो जाएगा five double zero double zero, fifty thousand दो साल पहले पॉपुलेशन थे, ठीक है। नेक्स्ट नाइन, नाइनटीन क्वेश्चन करते हैं बच्चों। In
The year 2011 the number of malaria patient admitted in the hospital of a state was 4375। 2011 में मलेरिया के पेशेंट इतने जो हैं एडमिटेड थे। Every year this number decrease, ये नंबर जो है कम होता जा रहा है। अब डिक्रीज में माइनस करना है बच्चों हमने, ये आपने क्लियर रखना है point. Find the number of patient in 2013, तो 2013 इसके बाद ही आएगा ना, तो इसको पी लेना है आपने। पी की वैल्यू आपने लेनी है 4375। आर जो है रेट है, डिक्रीज रेट है ये 8%, ये आपने क्लियर रखना है। तो हमें बताना है find the number of patient in two thousand thirteen, तो हम यहाँ लिखेंगे number of patient in 2013 कितना आएगा, पी इंटू वन माइनस, यहाँ माइनस लेना है आपने, ठीक है, क्योंकि ये कम हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, R by hundred power time जो होता है, कितने साल में निकालना है, 11 से 13, 2 साल का, टू इयर्स का टाइम है। तो ये हो जाएगा बच्चों 4375 into one minus eight by hundred power two. इसको हम सॉल्व करते हैं 4375 100, इसको सॉल्व करने का तरीका क्या होता है, 100 की 1 से मल्टीप्लाई, इसकी यहाँ मल्टीप्लाई, 100 वन जा 100 माइनस एट कर दो, 100 में से 8 गया 92, तो 92 बाई हंड्रेड आएगा, ठीक है, और 2 टाइम्स है तो 92 बाई हंड्रेड। अब जो कैंसिल होता है करेंगे 5 पे कैंसिल करते हैं, इसको करेंगे पहले तो फाइव एट जा फोर्टी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव, इसको करेंगे फाइव टू जा ट्वेंटी। फिर से आप 5 पे कर सकते हो, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव पे इसको करेंगे फाइव वन जा फाइव, थ्री बचेगा thirty seven, five thirty five, five five जा ट्वेंटी फाइव, वन सेवेंटी फाइव आ गया। अब 4 पे इसको कर दो, फोर टू जा एट, वन बज गया ट्वेल्व, फोर थ्री जा ट्वेल्व, ठीक है। फिर से हम 5 पे करते हैं इनको, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव पे इसको कर दो, थर्टी फाइव आ जाएगा आपका आंसर, ठीक है। फिर सॉरी 5 पे करेंगे तो फाइव टू जा टेन, ट्वेंटी आएगा बस यहाँ पे। तो फिर से हम करते हैं 5 पे, फाइव फोर जा ट्वेंटी, फाइव सेवन जा थर्टी फाइव, फोर पे इसको करेंगे ट्वेंटी थ्री। अब इनकी कर देते हैं multiply, seven twenty three twenty three. तो आप भी करो, देखो कितना आ रहा है, twenty three multiply twenty three multiply seven. तो मेरा तो आ रहा है बच्चों यहाँ पर thirty seven thousand, sorry thirty seven hundred three. इतने पेशेंट जो हैं 2013 में आपके बच जाएंगे। ट्वेंटियथ में देखें students, a sum of twenty five thousand rupees, तो पी की वैल्यू आपकी यहाँ पर है 25,000। फिर उसके बाद क्या है, रेट, रेट है 8%, कंपाउंडेड सेमी एनुअली है, यहाँ क्लियर रखना है, सेमी एनुअली वाला फॉर्मूला यूज करेंगे। अमाउंटेड टू, अमाउंट भी हमें गिवन है। Find the time period, T हमें निकाल के दिखाना है। तो अमाउंट का फॉर्मूला क्या होता है सेमी एनुअली के लिए, P into सीधा वैल्यू पुट करते हैं, P principal twenty five thousand into hundred one plus R by two hundred और पावर होती है two T is equal to amount कितना है twenty eight one twenty one point six zero, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड को डिवाइड में लेके जाएंगे यहाँ पर, तो यहाँ से आएगा आपका, इसको अगर हम कैंसिल करने की कोशिश करें तो फोर पे आप करो या फिर टू पे कर दो, टू फोर ज़ा एट, टू वन ज़ा टू, हंड्रेड आ गया। हंड्रेड क्यों रखा मैंने, क्योंकि हंड्रेड को सॉल्व करना आसान होता है। तो यह जगह hundred plus one hundred, sorry hundred one जा hundred plus four, one hundred four divide by hundred और पावर है टू टी, ये आपने क्लियर रखना है, ठीक है। इसके बाद इधर हम देखते हैं two eight one two one point six zero था, इसका पॉइंट हटा देंगे, नीचे आ जाएगा हंड्रेड और यहाँ से ट्वेंटी फाइव थाउजेंड इधर आएगा डिवाइड में, ट्वेंटी फाइव थाउजेंड, ठीक है। अगर जीरो से जीरो कैंसिल करना चाहते हैं तो कर सकते हैं यहाँ पर जीरो से जीरो, ठीक है। तो बच्चों ये स्टेटमेंट काफ़ी बड़ी लग रही है तो दोनों तरफ हम कैंसिल कर लेते हैं। इसको हम करते हैं फोर पे, फोर टू ज़ा एट, फोर सिक्स ज़ा ट्वेंटी फोर, फोर ट्वेंटी फाइव आ गया, ठीक है। तो ये हो गया इधर twenty six by twenty five, power हो गई टू टी। इधर इसको कैंसिल करते हैं फोर पे, फोर पे करेंगे ट्वेंटी फाइव आ जाएगा, इसको फोर पे करते हैं दोबारा से, फोर सेवन जा सेवन ट्वेंटी एट, ठीक है। फिर यहाँ पे वन बचा तो ना जाने की जीरो आ जाएगी, फोर थ्री जा ट्वेल्व, फिर से ना जाने की जीरो, फोर फोर जा सिक्सटीन, ये आ गया, ठीक है। अब यहाँ पर जो है इसको फिर से फोर पे करते हैं हम कैंसिल, ठीक है। तो फोर पे कैंसिल करेंगे, फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर, फोर टू ज़ा एट, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी। अब इसको फिर से फोर पे करेंगे हम लोग, फोर वन जा फोर, थ्री बच गया थर्टी, फोर सेवन जा सेवन, फाइव सेवन सिक्स, ठीक है। आपने भी करके देख लेना तो ये आ जाएगा। अब देखो नीचे जो है ट्वेंटी फाइव और सिक्स ट्वेंटी फाइव, ये जो है ट्वेंटी फाइव की पावर है, इसको हम लिख सकते हैं twenty five multiply six twenty five को अगर आप ब्रेक करोगे ना, फैक्टर्स में ब्रेक करोगे तो ये बन जाएगा ट्वेंटी फाइव मल्टीप्लाई ट्वेंटी फाइव, ठीक है। ऊपर ट्वेंटी सिक्स है तो ये जो है वो ट्वेंटी सिक्स के फैक्टर में ही होना चाहिए, ठीक है। तो आप जो है तीन बार, क्योंकि नीचे तीन बार ट्वेंटी फाइव आया तो ऊपर भी तीन बार ही बनना चाहिए, twenty six multiply twenty six multiply twenty six. आप मल्टीप्लाई करके देखें तो यही सेम आपका आंसर मिलेगा आपको, ठीक है। तो इनके अगर आप मल्टीप्लाई करते हैं तो यही बनता है सेवनटीन फाइव सेवेंटी सिक्स। तो इसको हम ब्रेक करके लिखेंगे twenty six multiply twenty six multiply twenty six. अब ये तीन बार है तो इसको हम कंक्लूड कर देंगे पावर थ्री में, is equal to twenty six by twenty five power three. अब देखो twenty six by twenty five, twenty six by twenty five दोनों सेम, तो पावर भी इक्वल होती है, तो बेस को हम छोड़ देंगे two T is equal to three, तो टी इज इक्वल टू कितना आ जाएगा थ्री बाई टू, ठीक है। अब इसको मिक्स फ्रैक्शन में चेंज कर दो तो वन वन बाई टू, तो वन एंड हाफ ईयर, ये आपका आंसर आ गया, ठीक है।
ट्वेंटी फ़र्स्ट में देखते हैं students the population of a town इसको थोड़ा ध्यान से समझना डिफरेंट सा क्वेश्चन है। एक टाउन की पॉपुलेशन जो है पॉपुलेशन हमें गिवन है फिफ्टी थाउज़ेंड करंट पॉपुलेशन जो है वो फिफ्टी थाउज़ेंड है। If annual emigration rate is six percent and annual immigration rate is four percent तो यहाँ पर आपने ध्यान रखना है एमिग्रेशन मीन्स है टाउन को छोड़कर जा रहे हैं और इमिग्रेशन मीन्स है वहाँ पर बस रहे हैं, ठीक है, आके बस रहे हैं, फोर परसेंट वो रेट है। Calculate the population after two years तो दो साल के बाद पॉपुलेशन कितनी होगी? तो पहले तो हम निकालेंगे पॉपुलेशन जो है आ, कितने लोग जा रहे हैं। अब देखिए फ़र्स्ट ईयर में क्या होगा, छः परसेंट लोग चले जाएँगे, तो हम यहाँ लिखेंगे एमी six percent of fifty thousand, six percent का सिक्स बाई हंड्रेड हो जाएगा, ऑफ मीन्स मल्टीप्लाई फिफ्टी थाउज़ेंड, तो टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल, सिक्स फाइव जा थर्टी थ्री थाउज़ेंड लोग जो हैं वो माइनस हो रहे हैं, जा रहे हैं, ठीक है, माइनस थ्री थाउज़ेंड हम यहाँ पे लिख देते हैं, इमिग्रेशन होगा इनका, एमिग्रेशन सॉरी, और इमिग्रेशन वाले ई लिख देते हैं यहाँ पे आई, इमिग्रेशन वाली ही रेट है फोर परसेंट, तो four percent of fifty thousand is equal to four divide by hundred multiply by fifty thousand. Two zero से टू ज़ीरो यहाँ पे भी कैंसिल, फोर फाइव ज़ा ट्वेंटी, तो टू थाउजेंड लोग जो हैं वो प्लस हो रहे हैं, ठीक है। तो फर्स्ट ईयर में after one year, first year के बाद आफ्टर वन ईयर, एक साल के बाद पीपल कितने बच जाएँगे? अब देखो फिफ्टी थाउजेंड तो पहले थे, ठीक है, अब इसमें से थ्री थाउजेंड हो गए माइनस और टू थाउजेंड हो गए प्लस, ठीक है। फिफ्टी में से थ्री थाउजेंड माइनस करेंगे कितना आएगा, forty five, forty seven thousand, forty seven में टू प्लस कर दोगे तो फोर्टी नाइन थाउजेंड, ठीक है, ये आ गया। अब इतने लोग हैं एक साल के बाद, अब दूसरे साल में दोबारा से वही काम होगा। फॉर सेकेंड ईयर एमिग्रेशन वाले होंगे six percent, six percent of forty nine thousand, तो यह हो जाएगा six by hundred multiply by forty nine thousand, two zero से टू जीरो कैंसिल, अब फोर नाइन्टी को मल्टीप्लाई करना है आपने सिक्स से, ठीक है, तो ये आपका आ जाएगा ट्वेंटी नाइन फोर्टी, ठीक है, ये लोग जो हैं वो माइनस हो जाएँगे और इमिग्रेशन वाले होंगे four percent of forty nine thousand, तो यह जगह four by hundred multiply by forty nine thousand, टू ज़ीरो से टू ज़ीरो कैंसिल। अब इसको फोर से जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा वन नाइन्टी सिक्स ज़ीरो, ठीक है। अब ये हो जाएंगे प्लस, तो फिर से यहाँ लिखेंगे हम after second year, after second year forty nine thousand minus twenty nine forty plus one nine six zero, ठीक है। अब इसको अगर आप सॉल्व करते हो तो ये आ जाएगा आपका forty eight thousand zero two zero, ठीक है। तो इतने लोग जो है दो साल के बाद बच जाएंगे। पीछे आंसर जो है वो पूरा फोर्टी एट थाउजेंड दिया हुआ है, तो इतना वो नहीं आएगा, ये आंसर आपका आएगा। लास्ट क्वेश्चन है बच्चों, if the, the present cost of a mobile phone is fifteen thousand, तो पी की जगह आपने लेना है fifteen thousand. Value decrease every year by five percent, और हर साल पाँच परसेंट वैल्यू जो है वो कम हो रही है। Find its cost two year ago, दो साल पहले हमें कॉस्ट निकालना है कितना है, तो पी की वैल्यू ये नहीं लेनी है बच्चों, पी की वैल्यू, अ, जो है तो हम यहाँ लिखेंगे cost, uh, two, two years ago, दो साल पहले का कॉस्ट जो है वो आ जाएगा आपका पी, ठीक है। अब वाला कॉस्ट हो जाएगा फिफ्टीन थाउजेंड और डिक्रीज की परसेंट जो है वो है फाइव परसेंट। तो फॉर्मूला हम लेते हैं P into, uh, hundred minus R divide by hundred power T is equal to amount जो है वो अब वाला करंट, करंट प्राइस है फिफ्टीन थाउजेंड, तो ये हो जाएगा P into hundred minus R, rate कितना है फाइव परसेंट, तो hundred minus five ninety five divide by hundred power हो जाएगी टू, क्योंकि टू ईयर्स एगो हमें चाहिए प्राइस का। तो अब देखो नाइन्टी टू है पावर, तो इसका मतलब हो जाएगा फाइव पे आप चाहें तो यहीं पे भी कैंसिल कर सकते हैं इसको, लेकिन हम, अ, शिफ्ट करके फिर करेंगे। तो ये हो जाएगा ninety five divide by hundred, ninety five divide by hundred is equal to fifteen thousand, ठीक है। अब ये हो जाएगा P is equal to fifteen thousand multiply hundred multiply hundred, ठीक है, divide by ninety five multiply ninety five, five पे कैंसिल करेंगे नाइनटीन आ जाएगा, इसको करेंगे तो थ्री थाउजेंड आ जाएगा, ठीक है। फिर से फाइव पे नाइनटीन, फाइव पे सिक्स हंड्रेड। अब इन सब की मल्टीप्लाई करते हैं तो ऊपर तो आ जाएगा सिक्स हंड्रेड मल्टीप्लाई, तो जीरो लग जाएंगे इसके साथ, ठीक है, double zero double zero divide by nineteen multiply nineteen. पहले नाइनटीन से डिवाइड करो इसको, फिर से नाइनटीन से करो तो आपके पास पॉइंट्स में आएगा इसका, ठीक है, one six six two zero point four nine eight six, ठीक है। अब हमें सिर्फ दो तक वैल्यू चाहिए, प्राइस है ना, तो मैंने बताया था दो प्लेस तक लेना है। अब ये फाइव से बड़ा है तो एक प्लस कर दो, forty nine plus one fifty, तो one six six two zero point five zero इसका आंसर आ जाएगा। तो ये था dear students chapter checkup tenth class eighth Oxford maths में से। और भी नए नए videos आपको देखने को मिलते रहेंगे, तो देखते रहिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। धन्यवाद।